अब हम डिस्ट्रीब्यूटिविटी देखते हैं मल्टीप्लिकेशन की एडिशन में। यहाँ पे भी मैं तीन नंबर लेता हूँ, टू थ्री फोर। अब यहाँ पे मैं टू को मल्टीप्लाई करता हूँ थ्री प्लस फोर से। डिस्ट्रीब्यूटिविटी कहती है कि ये जो मल्टीप्लिकेशन है ये अलग अलग भी हो सकता है, यानी two into three plus four होगा two into three plus two into four के इक्वल। यानी पहले ऐड करके मल्टीप्लाई करूं या पहले मल्टीप्लाई करके ऐड करूं, एक ही बात है। लिखते हैं इसको, two into three plus four होगा टू इंटू सेवन यानी फोर्टीन, और two into three plus two into four होगा टू इंटू थ्री सिक्स होता है, two into four eight, six plus eight होता है फोर्टीन, यानी ये दोनों वैल्यूज इक्वल है। तो डिस्ट्रीब्यूटिविटी कहता है अगर हम पहले ऐड करें और फिर मल्टीप्लाई, या पहले मल्टीप्लाई करें और फिर ऐड, तो मेरा आंसर सेम आता है। इसे कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिविटी, यानी a into B plus C होगा a into B plus A into C। अब हमने ये प्रॉपर्टी पढ़ी कम्यूटेटिविटी, क्लोजर, डिस्ट्रीब्यूटिविटी। इसका यूज क्या है? एक्चुअली जब नंबर सॉल्व कर रहे होते हैं तब इसका यूज आता है। आइए देखते हैं।